आधार ताल में दिनांक 2 सितंबर की रात हडशा बर्मन वेलकम कॉलोनी पटेल नगर सुहासी उसके पहचान का मुभोला भाई रवी पटेल उसके खराया था वे रवी पटेल से बाचित करते हुए घर के बाहर निकली थी और उसी समय घर के कुछ दूरी पर ललित आटा चकी के पास खाली प्लोट पर वेलकम कॉलोनी पटेल नगर मुहले के सोरफ रजक हाथ में चाकू, मुकेश रजक इवं गोफी बर्मन डंडा लिये मिले उनके साथ श्रद्धा रजक उसके घर के पास आकर उसे बोली कि तुम्हारे अकेले घर में रवी क्यों आए हैं जहाँ पर दुसरे लोग भी क्यों आते हैं तो उसने कहा कि रवी उसका मुगोला भाई है उससे मिलने आया था इसी बात पर सोरफ रजक मुकेश रजक गोफ बर्मन और श्रद्धार रजक नाराज होकर उसे एवं रवी पटेल के साथ गाली गलोच करने लगे उसने चारों को गालिया देने से मना किया तो चारों बोले कि तुम बहुत लोगों को अपने घर बुलाती है आज जान से खत्म कर देंगे ऐसा कहते वे हत्या करनी की निय से उसके एवं रवी पटेल के साथ मारपीट करने लगे सोरब ने चाकू से हमला पेट पीट सिर और तथा गोपी बर्मन एवं मुकेश ने डंडे से हमला कर उसे सिर में पीट में तथा रवी पटेल को पेट पीट में प्रान घार तक चोट पोचाई थी श्रद्धार रज करते हुए आरोपी सोरव रजक उम्रबीस वर्ष या मुकेश रजक उम्रपेदालिस वर्ष दोनों निवासी पटेल नगर सुहासगी को अभी रक्षा में लेते हुए सेश आरोपी की गिरफतारी के प्रयाजशारी हैं सुहागी महाराचपुर निवासी हर्षा बर्मन की रिपोर्ट पर कल शाम को रातरी में साथ बजे करीबन 307 का प्रक्रण सौरव रजक मुकेश रजक के विरुद पंजीबत किया गया है विबाद का कारणे था कि हर्षा बर्मन के घर में उसका मुझ बोले भाई रभी पटेल का आना जाना था इस बात पे से पड़ोशी उन्हें अपति ली थी कि रभी पटेल और अन्य लोग तुमाए घर के वा आते इस बात पे से विबाद हुआ और अभी पटेल को डंडे से चाकूगों से चोट पहुंचाए गई है वो अभी हॉस्पिटलाइज है और दो आरूपी इसमा मोकेश रजक और शोरब रजक गिरपता रुप चुके हैं दो अन्य हैं उनकी तलाश जा रही है ठीक वाइस ओफ रैट्स के जोईलपूर से अशिशवातरी के लपोट